Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.2 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। On a square paper sketch the following. नीचे कुछ पार्ट्स दिए हुए हैं, जैसा जैसा इन पार्ट्स के अंदर लिखा हुआ है वैसा आपको स्क्वायर पेपर के ऊपर इनका स्केच बनाना है। ये A B C D E parts हैं। नीचे हिंट भी लिखा हुआ है एक, it will be helpful if you draw the line of symmetry and then complete the figures. First draw the line of symmetry. यानी यहाँ पे हिंट दे रखा है कि अगर आप पहले लाइन ऑफ symmetry ड्रॉ कर लें और उसके बाद फिगर को कंप्लीट करेंगे तो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। चलिए ए पार्ट से हम शुरू करते हैं। क्या कहता है ए पार्ट के अंदर? ए पार्ट के अंदर स्टेटमेंट कहती है a triangle with a horizontal line of symmetry but no vertical line of symmetry. आपको एक ऐसा स्केच तैयार करना है, ट्रायंगल का स्केच तैयार करना है जिसमें हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry हो। हॉरिजॉन्टल का मतलब है ऐसे लेटी हुई, और वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry नहीं हो, no vertical line of symmetry. यानी ट्रायंगल को आप ऐसे तो काट सको ताकि दो इक्वल पार्ट्स बन जाएं, लेकिन ऐसे डिवाइड ना कर सको ऊपर से ऐसे वर्टिकली। तो चलिए पहले हम इसकी लाइन ऑफ symmetry ही बना लेते हैं, उससे आसान हो जाएगा। तो मैं यहां ब्लू पेन से लाइन ऑफ symmetry बनाऊंगा। लेट सपोज ये मैंने ऐसे लाइन ऑफ symmetry बना दी। अब मुझे ट्रायंगल ऐसा चाहिए ताकि मैं उसे डिवाइड करूं तो ऊपर का और नीचे का पार्ट बिल्कुल सेम आए और ओवरलैप करे। तो मैं इस तरह से बना सकता हूं, ऐसे, ऐसे और ऐसे। तो जब ये इस तरह से ट्रायंगल बनेगा तो आप इसको हॉरिजॉन्टली ही डिवाइड कर पाओगे, वर्टिकली तो नहीं कर पाओगे। तो ऐसा ही मैं बनाऊंगा। यहां ध्यान ये रखना है कि लाइन से, लाइन ऑफ symmetry से ऊपर की तरफ का जो डिस्टेंस होगा इतना, वही डिस्टेंस नीचे की तरफ भी होना चाहिए। और ये पॉइंट तो कॉमन होगा, इस पॉइंट से आप इसे जोड़ दोगे, इस पॉइंट से इसे जोड़ दोगे, तो आपकी जो फिगर है वो बिल्कुल सिमेट्रिक बनेगी। चलिए मैं ले लेता हूँ, यहाँ से ले लेता हूँ, मैं यहाँ से दो यूनिट में ऊपर ले लेता हूँ। इसीलिए आपसे कहा था इसके अंदर कि आप स्क्वायर पेपर का यूज करें, वहां पे यूनिट देखना समझना बहुत आसान होता है। थोड़ा सा मैं इस लाइन को डार्क कर देता हूँ, कम दिखाई दे रही है। मैं इसे स्ट्रेट ही बना देता हूँ, डॉटेड नहीं बना रहा। ये लाइन ऑफ symmetry है, आप बनाओ तो इसको आप डॉटेड बनाना। ये मैंने एल लिख दिया है। दो यूनिट मैंने ऊपर लिया, दो यूनिट नीचे लिया, इसे मैं स्ट्रेट कर देता हूँ। तो ये ट्रायंगल की ये वाली साइड आ गई है। और यहां पे मैं कोई पॉइंट ले लेता हूं और इस पॉइंट से मैं इन दो पॉइंट्स को जोड़ दूंगा, तो ऊपर नीचे का जो पार्ट है वो एग्जैक्टली सेम बनेगा। ये, ये बिल्कुल सेम बन रहे हैं। मैं इसे रेड पेन से बना देता हूं क्योंकि आगे फिगर्स जो है मैं रेड पेन से बनाने वाला हूं और लाइन ऑफ symmetry को मैं ब्लू पेन से बनाने वाला हूं।
ये आपकी फिगर हाईलाइट होगी रेड कलर की। तो इस तरह से आप ट्रायंगल बनाओगे, ऐसा ट्रायंगल जिसमें सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry है और वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry नहीं है। अब आते हैं बी पार्ट के ऊपर। तो बी के अंदर पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। बी के अंदर यहाँ पे स्टेटमेंट लिखी हुई है, a quadrilateral with both horizontal and vertical lines of symmetry. एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल बनाना है, यानी चार साइड की क्लोज फिगर बनानी है जिसके अंदर both horizontal and vertical line of symmetry हो, दोनों हो, हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry भी हो और वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry भी हो। तो ऐसा जो क्वाड्रिलेटरल है वो रेक्टेंगल होता है। हम रेक्टेंगल ही बना देंगे यहाँ पे। तो एक रेक्टेंगल मैं बना लेता हूं। तो स्क्वायर पेपर में यूज कर रहा हूं तो इसमें डायमेंशंस जो है लेना आसान होता है। तो चार यूनिट की मैं लेंथ ले लेता हूं, वन टू थ्री फोर। इसे डिवाइड करना आसान हो जाएगा ना, यहाँ पे दो आ जाएंगी ऊपर, यहाँ पे दो नीचे आ जाएंगी। और इसकी ये मैंने ब्रेड्थ ले ली है और लेंथ मैं इसकी ऐसे ही ले लूँगा ताकि मैं डिवाइड ठीक से कर पाऊँ। तो छः ले लेता हूँ मैं, six units, one two three four five six, six unit की मैं इसकी लेंथ ले लेता हूँ। सिक्स का आधा थ्री हो जाएगा, आसान हो जाएगा करना। इसको कंप्लीट कर देता हूँ मैं नीचे से। ये मैंने लेंथ बना दी और ये मैंने इसकी ब्रेड्थ बना दी। अब इसमें लाइन ऑफ symmetry बना देते हैं। मुझे वर्टिकल भी बनानी है और हॉरिजॉन्टल भी। तो पहले मैं हॉरिजॉन्टल बना देता हूँ, तो बिल्कुल बीच में से यहाँ से जाएगी, दो ऊपर दो नीचे। तो ये मैं ब्लू पेन से जो बना रहा हूँ, ये लाइन ऑफ symmetry हो गई है एक। ये हॉरिजॉन्टल है, ऐसे जा रही है, और वर्टिकल बनानी है तो ये क्योंकि तीन बॉक्स हैं तो इसका, सॉरी ये छह बॉक्स हैं तो इसका आधे से लेंगे हम, यहां से तीन इधर रह जाएंगे, तीन इधर। तो ये लाइन इसकी वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry होगी। यहां से ये इस फिगर को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगी। यहां से हम इसे फोल्ड करेंगे तो ये सारा पार्ट इसको ओवरलैप भी करेगा। ये एल टू हो गई। अब आते हैं सी पार्ट पे। तो सी पार्ट के अंदर लैंग्वेज पढ़ते हैं, पहले क्या लिखा हुआ है, a quadrilateral with a horizontal line of symmetry but no vertical line of symmetry. Quadrilateral बनाना है आपको, चार साइड का होता है क्वाड्रिलेटरल। बनाना इस तरह से कि उसकी सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry हो, उसकी वर्टिकल लाइन ना हो, मतलब ये वाली। ऐसे हम उसे डिवाइड करें तो दो इक्वल पार्ट्स ना आए। तो पहले मैं इसकी लाइन ऑफ symmetry ही बना लेता हूं।
हॉरिजॉन्टल चाहिए तो हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry में बना रहा हूं और ये मैंने लिख दिया एल। अब सवाल में इस तरह से आपको ख्याल रखना है कि आप रेक्टेंगल और स्क्वायर ना बना दें, क्योंकि रेक्टेंगल और स्क्वायर की तो वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry भी होती है। तो बनाएंगे इसी तरह से ताकि ऊपर और नीचे का पार्ट दिखे तो सेम, यहां से हॉरिजॉन्टली डिवाइड करें तो बिल्कुल ओवरलैप करे, लेकिन ऐसा ना होना चाहिए कि ऊपर से जब इसे काटे तो लेफ्ट और राइट के जो पार्ट है वो ओवरलैप करें। तो उसी तरह से हम बनाएंगे। मैं थोड़ा सा रफ फिगर बना के दिखा देता हूँ आपको। ये मैंने बना दिया हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry. मुझे चाहिए यहाँ पे चार साइड, तो मैं यहाँ पे और यहाँ पे ये मैंने दो पॉइंट लगा लिए, और यहाँ पे कोई मैं एक पॉइंट ले लेता हूँ और यहाँ पे थोड़ा डिस्टेंस पे ले लेता हूँ ताकि फिगर मेरी ये अनइवन सी लगे। अब इसे जब मैं ऐसे जोड़ूंगा, एक साइड, दो साइड, तीन साइड और ये चार साइड, ये चार साइड हो गई हैं और ये एक लेटी हुई काइट बन गई है। तो इसमें जो ऊपर वाला ट्राइंगल है नीचे वाले ट्राइंगल के एग्जैक्ट सेम साइज का बनेगा। यहां से डिवाइड करेंगे तो ये पार्ट इसको पूरा ओवरलैप करेगा। लेकिन जब आप इसे ऐसे काटोगे ना ऊपर वर्टिकली, तो आप देखोगे यहां छोटा ट्राइंगल बना, यहां बड़ा ट्राइंगल बना, तो ये तो ओवरलैप नहीं करेंगे। It means इसकी वर्टिकल symmetry नहीं होगी, वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry. तो ये फिगर आपको बनानी है। यहाँ पे डायमेंशंस देख लेते हैं स्क्वायर की हेल्प से। तो ये मैंने ये पॉइंट ले लिया, मैं दो यूनिट ऐसे चलूंगा, एक यूनिट दो यूनिट, पॉइंट लगा लिया मैंने, लाइन पूरी कर लेता हूं। ऐसे ही मैं दो डायगोनल ऐसे चलता हूं, एक दो, यहां मैंने पॉइंट लगा लिया, ये मेरी दूसरी साइड होगी। और यहां पे मैं कहीं पे भी पॉइंट ले लूं, बस वो थोड़ा ऐसा होना चाहिए कि इन साइड से बड़ी होनी चाहिए साइड, या तो बड़ी होनी चाहिए या छोटी होनी चाहिए। तो मैं यहां पे ले लेता हूं कहीं, ये लंबाई में बड़ी बन जाएगी। ये मैं रेड पेन से कर रहा हूं, ये हो गया। और यहां से फिर इस पॉइंट से इस पॉइंट को जोड़ देंगे, ये हो गया। इसे भी मैं ओवरराइट कर देता हूं। यहाँ क्वेश्चन के अंदर जो आप फिगर देख रहे हो वो आपकी फिगर है रेड कलर से, और जो जो मैंने ब्लू बनाई है ये इसके लाइन ऑफ symmetry है। तो ऐसा क्वाड्रिलेटरल बन गया है चार साइड वाला, जिसकी हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ symmetry तो है लेकिन वर्टिकल लाइन पॉसिबल नहीं है। अब आते हैं डी पार्ट के ऊपर। तो डी पार्ट के अंदर a hexagon with exactly two lines of symmetry, एक हेक्सागन बनाना है जिसकी एग्जैक्टली दो लाइन ऑफ symmetry हो, दो से ज्यादा ना हो और दो से कम भी ना हो। हेक्सागन होता है एक ऐसा पॉलीगन जिसकी छह साइड्स होती हैं, छह साइड वाले को हम हेक्सागन बोलते हैं। अब यहाँ हमें ऐसी फिगर चाहिए जिसकी दो ही symmetry लाइंस हो। तो देखना आप, मैं जो रफ फिगर बना रहा हूँ इस पर ध्यान देना। एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः साइड्स हो गई हैं। इसको मैं अगर बिल्कुल ऐसे सेंटर से काटता हूँ तो ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के बराबर लगेगा जब मैं एग्जैक्ट बनाऊंगा। अभी ये रफ फिगर है, और जब मैं इसको वर्टेक्स और इस सामने वाले वर्टेक्स से डिवाइड करूंगा तो ऊपर और नीचे का पार्ट ओवरलैप करेगा। तो ये दो लाइंस ऑफ symmetry हो जाएंगी। तो मैं ऐसा हेक्स, एक ऐसा हेक्सागन बनाऊंगा जिसकी ये दो साइड्स, ऊपर वाली और ये वाली, ये लेंथ में बराबर हो और बाकी की ये जो चार है ना, ये चार इक्वल हो। इस तरह से मैं बनाऊंगा। तो मैं ऊपर से स्टार्ट करता हूं। यहां लाइन ऑफ symmetry हम बाद में बनाएंगे, पहले मैं ये साइड ही बनाऊंगा। ये मैंने ऊपर की साइड बना ली। अभी ये साइड मैं यहां पे ले लेता हूं अपने स्क्वायर पेपर के ऊपर दो यूनिट के बराबर। दो यूनिट मीन्स दो डायगोनल के बराबर, थोड़ा टेढ़ा चलना ना, एक दो, इससे मैं ज्वाइन कर देता हूं। फिर मैं ये साइड बनाऊंगा तो ये भी इसके बराबर लूंगा मैं। ये बराबर लेना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप यहाँ से फोल्ड करोगे ना तो ये साइड इसको ओवरलैप करनी चाहिए तभी करेगी जब ये बराबर होगी, और ये साइड इसको करनी चाहिए तभी करेगी जब ये बराबर होंगी। ये ले लिया मैंने। अब मैं ये वाली साइड बनाऊंगा, वो भी दो डायगोनल के बराबर बनेगी। तो यहाँ से दो डायगोनल ऐसे जाऊंगा और इस पॉइंट पे आके यहाँ से फिर से मैं दो डायगोनल ऐसे जाऊंगा। अब ये जो आप डिस्टेंस देखोगे ये इस साइड के बिल्कुल बराबर होगा। इसे कंप्लीट कर देते हैं। तो चारों साइड ये बराबर आई हैं और आमने सामने की साइड ये दोनों बराबर आई हैं। अब इसके अंदर लाइन ऑफ symmetry बना देते हैं। तो जब मैं इसकी horizontal line of sorry vertical वाली बनाऊंगा तो मैंने जान पूछ के यहाँ पे चार यूनिट ली थी ताकि मैं आराम से डिवीजन कर सकूं। दो इधर, दो इधर, दो इधर, दो इधर, यहां से मैं लाइन बना दूंगा। तो इसमें एक तो हो गई है ये वर्टिकल लाइन ऑफ symmetry, ये एल वन लिख देता हूं। हॉरिजॉन्टल बना देते हैं। ये चारों साइड मैंने इसीलिए बराबर ली थी ताकि ये ओवरलैप करे। तो इनके वर्टेक्स से जाएगी लाइन। ये इसकी दूसरी हॉरिजॉन्टल, दूसरी लाइन ऑफ symmetry हो गई जो कि हॉरिजॉन्टल है, ये एल टू हो गई। तो जब आपको दो एग्जैक्टली दो लाइन ऑफ symmetry चाहिए ना हेक्सागन के अंदर, तो आपकी फिगर इस तरह बनेगी। ये दोनों साइड सामने सामने की बराबर हो और ये चारों साइड आप बराबर ले लेना। या ये भी हो सकता है कि ये जो साइड है ना ये आप थोड़ा डिफरेंट भी ले सकते हो, लेकिन इसके सामने जो ये वाली होगी ना वो बराबर होनी चाहिए ताकि ओवरलैप ठीक हो जाए। चलिए अब ले लेते हैं।
ये चारों ही आप बराबर लेना, चारों बराबर लोगे तब जाके आपकी दोनों लाइंस जो है symmetry की वो परफेक्ट होंगी। आप इन्हें अनइक्वल मत लेना, चारों को बराबर ले लेना और ये सामने वाली जो पैरेलल लाइंस है इन्हें आप इक्वल लेना। ये आपका डी पार्ट हो गया। अब इसके बाद ई पार्ट करते हैं। A hexagon with six lines of symmetry. एक ऐसा हेक्सागन बनाइए जिसके अंदर सिक्स लाइंस ऑफ symmetry हो। अब हेक्सागन तो मैंने आपको पीछे बता दिया जिसकी छह साइड्स होती हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन में कह रहा है कि इसकी जो लाइन ऑफ symmetry है ना वो भी सिक्स ही होनी चाहिए, यानी फिगर में जितनी साइड्स हैं उतनी ही उसके अंदर लाइन ऑफ symmetry भी होनी चाहिए, ये है इसका मतलब। अब ऐसा कब होता है ये भी समझ लीजिए। ऐसा तब होता है जब हमारी फिगर रेगुलर फिगर होती है। रेगुलर फिगर से मतलब है all sides equal, all angles equal. कोई हम पॉलीगन बनाते हैं क्लोज्ड फिगर, उसकी अगर सारी साइड्स लेंथ में बराबर हैं और सारे एंगल्स बराबर हैं तो जितनी उसकी साइड होंगी ना उतने ही उसके अंदर लाइंस ऑफ symmetry भी होंगी। जैसे एग्जांपल बता दूं, स्क्वायर है, स्क्वायर के चारों एंगल बराबर होते हैं 90 90 डिग्री के, चारों साइड्स भी बराबर होती हैं, तो फोर, फोर एंगल्स फोर साइड्स बराबर हैं, तो ये एक रेगुलर फिगर है, इसकी लाइन ऑफ symmetry भी फोर होंगी। एक ऐसे कट जाएगी, एक ऐसे कट जाएगी, एक इस डायगोनल से और एक इस डायगोनल से। तो इसके अंदर आपको अगर हेक्सागन के अंदर आपको सिक्स लाइंस ऑफ symmetry चाहिए तो आपका हेक्सागन ऐसा बनना चाहिए कि उसकी सारी साइड्स लेंथ में बराबर हो और सारे एंगल्स भी बराबर हो। तो ऐसी फिगर मैंने यहाँ पे बना रखी है। जब आप इसे बनाओगे तो ये इस तरह से आपको दिखाई देगा, बिल्कुल सारी जो लाइंस है ये मेजरमेंट में बराबर हैं। अब इसके अंदर लाइंस ऑफ symmetry जब बनाएंगे तो आमने सामने जो इसमें साइड्स पड़ेंगी, एक तो वहां से आपकी लाइंस ऑफ symmetry बनेंगी। पहले मैं साइड्स को ही डिवाइड कर लेता हूं। जैसे ये साइड का मैंने सेंटर लिया और इसका सेंटर लिया, तो सेंटर से जाएगी एक लाइन ऑफ symmetry, ये मैंने रख लिया इसका नाम एल वन। अब ये साइड और ये साइड आमने सामने इनके सेंटर से ले लेते हैं, ये हो गई है एल टू। अब ये वाली साइड और ये वाली साइड आमने सामने है, इनके सेंटर से मैं लाइन ले जाऊंगा, वो लाइन ऑफ symmetry होगी। सेंटर का मतलब है बिल्कुल बीच, और बीच पता करने के लिए आप साइड का मेजरमेंट कर लें, जितनी आपकी लेंथ होगी ना, मैंने ऑलरेडी इसी तरह से बनाई है ये, और इनका सेंटर भी मैंने मार्क किया हुआ था। ये लाइन थी फोर की है, ये जो साइड्स मैंने बनाई है ना ये फोर की है, तो सब जगह मैंने टू और टू पे सेंटर बनाया हुआ है। तो तीन तो ऐसी बनेंगी, वन टू थ्री, जो कि साइड्स के सेंटर को काटती हुई जाएंगी, और तीन लाइन ऑफ symmetry इसमें ऐसी बनेंगी जो आमने सामने के वर्टिसेस को काटती हुई जाएंगी। अब जब मैंने इसको साइड से डिवाइड किया तो आप इतना पार्ट देखिए पहले, ये जो पार्ट आप यहाँ देख रहे हो, दो साइड बिल्कुल बड़ी वाली बच गई हैं और आमने सामने की दो आधी आधी हो गई हैं। जब यहाँ से इसको फोल्ड किया जाएगा तो आधी आधी को कवर कर लेगी और ये इक्वल इसे कवर कर लेगी, ये इक्वल अपनी दूसरी वाली इक्वल को कवर कर लेगी। ऐसे यहाँ पे हो रहा है, ऐसे यहाँ पे हो रहा है। तो तीन तो बनेंगी इसमें, साइड्स को काटती हुई जाएगी साइड के सेंटर से, और बाकी की जो तीन लाइन ऑफ symmetry हैं वो आमने सामने की वर्टिसेस को काटती हुई जाएंगी। तो इस वर्टेक्स के सामने ये वाला वर्टेक्स पड़ रहा है, ये बाकी तीन मैं रेड से बना देता हूं ताकि इसमें साफ दिखाई दे। अब देखना आप, जब मैंने वर्टिसेस से काटा है ना इसको, तो तीन ही साइड तो यहाँ पे रह गई हैं, और अब इधर देखिए तीन ही यहाँ पे रह गई हैं। तो आमने सामने की इस आपस में ओवरलैप हो जाएंगी और जो बाकी की दो हैं वो खुद को ओवरलैप कर लेंगी, ये इसको कर लेगी, ये वाली इसको कर लेगी। ये हो गया एक पेयर, ये एल फोर हो गई। अब इस वर्टेक्स के सामने ये वाला वर्टेक्स है, ये हो गई है लाइन फाइव, ये वर्टेक्स बचा और आमने सामने ये वाला वर्टेक्स बचा, तो इसको काटती हुई जाएगी। मैं लाइंस को डॉटेड नहीं बना रहा हूं ताकि ये आपको साफ दिखाई दे वीडियो में। आप जब बनाएं तो इसको डॉटेड ही बनाना, क्योंकि लाइन ऑफ symmetry डॉटेड होती है। ये हो गई एल सिक्स। तो इस तरह से इस हेक्सागन की सिक्स लाइंस ऑफ symmetry हो गई हैं। ये तभी पॉसिबल है तब आपका हेक्सागन बिल्कुल रेगुलर होगा, यानी सारी साइड्स लेंथ में बराबर होंगी, सारे एंगल्स फिर तो अपने आप बराबर होंगे ही होंगे। ये लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।